नमस्कार, आज का हमारा पार्ट है The Portrait of a Lady खुस्वन सिंग जी के जारा लिखा गया है ये अपनी दादी के बारे में उन्होंने एक चित्र बनाया है यानि कि लिख करके अपनी दादी मां का एक उन्होंने व्रिध चित्र बनाया है फिर कहते हैं कि उनकी दादी और लोगों की दादी की तरह ही एक ब्रिध महिला थी ओल्ड वूमन थी वो, 20 वर्सों से मैं उसे जानता था वो कहते हैं कि वो उसे 20 वर्सों से जानते थे और उनके चेरे पर जुरियां थी लोग कहते हैं कि वह कभी बहुत सुन्दर हुआ करती थी उनके पती भी थे लेकिन यह बात लेखक के लिए मानना कठिन था कि उनके पती थे लेखक के दादाजी का चित्र ड्राइंग रूम में अंगीठी के उपर लटकावा था और उन्होंने बड़ी पगड़ी धीले ढले वस्त्र पहने वे थे उनकी दाड़ी भी थी जो उनकी चाती के हिस्से को ढखती थी कम से कम वैस सो वश के दिखाई देती थे और इस प्रकार के व्यक्ति नहीं दिखते थे कि उनकी पत्नी भी है या बच्चे भी है लेकिन वह ऐसे दिखते थे मानों उनके बहुत जादा पोते-पोतियां हूँ यानि कि वह बहुत ही बुजुर्ग दिखाई देते थे जहां तक लेखक की दादी के युवा और सुन्दर होने की बात है तो यह विचार भी भेंकर पतिक्रिया पैदा करने वाला था क्योंकि दादी इतनी सुन्दर दिखाई नहीं देती थी लेखक की दादी लेखक को हमेशा खेलों के बारे में बताती थी जो वह बच्वन में खेला करती थी और यह उसके लिए बिल्कुल मुर्गता पूर्ण और ऐशोभनिये प्रतीत होता था और हम इसे पैगंबरों की कहानिया जैसा मानते थे क्योंकि लेखक को ये विश्वास नहीं होता था कि उनकी दादी खेल भी खेला करती थी वह जो थी लेखक की दादी बहुत ही छोटे कद्गी मोटी सी और कुछ जुकी हुई सी थी उनके चेहरे पर काफी जुरियां थी लेखक का विश्वास था कि वह हमेशा ही जुरियों वाली रही होगी और वह इतनी बुड़ी थी कि इससे ज़्यादा बुड़ी नहीं हो सकती थी क्योंकि लेखक उनको 20 साथ से उसी प्रकास से देखता चला आया था और वह बेदाग सफेद कपड़े पहन कर घर में थोड़ा लंगड़ाती हुई सी घुमती थी और उनकी पीठ जो थी उसको जुकने से बचाने के लिए वह अपने कमर पर अपना हाथ रखती थी दूसरे हाथ में वह माला रखती थी और मोतियों को घुमाती रहती थी ये चान्दी जैसे बाल पीले और सिकड़े हुए चेहरे पर बेतर्तीब तरीके से बिख्रे हुए रहते थे और उनके होट हिलते रहते थे कोई प्रार्थना जैसे वो करती रहती थी हाँ वह सुन्दर थी लेकर कहता है वह परवतों में शीत के द्रश्यों की तरह थी सवच्छ सफेद शांती का विश्टिच छेत्र जहां शांती ते था संतोस समाया था लेकर क्या कहता है कि उनका चेहरा देखकर के बिल्कुँ शांत जैसे कोई द्रिश्य हो सरधी में जैसे पहाडों पर जब हम चाते हैं तो वहां बिल्कुल शांती नजर आती है उस प्रकार से उनका चेहरा सफेद भालों के भीतर बिल्कुल शांत नजर आता था लेखक और लेखक की दादी दोनों फ्रेंट्स थे उनके माता पिता ने लेखक के माता पिता ने दादी के पास उनको छोड़ दिया था जब वो अपने आपको शहर में सेट करने के लिए चले गए थे वो उन्हें सुबह उठाती और स्कूल के लिए तयार करती थी नहलाती, कपड़े पहनाती और सुभह की प्रार्थना को वह अपने स्वर में गुनगुनाती रहती थी लेखक को लगता था कि वह उस प्रेयर को याद कर लेगा मैं सुनता था क्योंकि मुझे उसकी आवाज सुन्दर लगती थी अच्छी लगती थी लेखक कहता है परन्तु मैंने कभी इसे सीखने की परवाह नहीं की फिर वह मेरी लकडी की तक्ती ले आती तक्ती होती थी पहले लिखने के काम में ली जाती थी पहले लिखने के लिए नोर्ट बुक्स नहीं होती थी तो तक्ती पर लिखा जाता था और पहले उसे धोया हुआ और पीली मिट्टी से लेपा हुआ होता था तक्ति पर लिखने के लिए पहले उसे मिट्टी घोल करके मुल्तानी मिट्टी को पानी में घोल करके उस पर एक पेस्ट का लेप लगाया जाता था और एक छोटी सी मिट्टी की दवात और एक लाल कलम इन सब को वह एक बंडल में बान देती और फिर लेखक को दे देती एक मोटी बासी रोटी पर थोड़ा मख़न और चीनी लगाती और हम नाश्ता करते और स्कूल जाते वह कई बासी रोटियां अपने साथ गाउं के कुत्नों के लिए भी ले करके जाती थी लेखक की दादी हमें शावस के साथ स्कूल जाती थी क्योंकि स्कूल मंदिर के साथ ही था पुजारी, वर्ण माला और सुभह की प्राथना उन्हें सिखाता था जब बच्चे लाइन में बरामदों में दोनों तरफ बैठ करके अलफबेट्स पढ़ते थे तो एक साथ मिल करके प्राथना भी किया करते थी और दादी मंदिर में बैठ करके पुजापाठ किया करती थी और जब दोनों का काम हो जाता तो दोनों साथ ही वापस आ जाते इस समय गाव के कुट्टे उन्हें मंदिर के दरवाजे पर मिलते और दादी जो रोटियां साथ ले करके जाती थी वह उन्हें खिला देती वे कुट्टे जो थे घर तक लेखक का पीछा करते थे और इस प्रेकार रोटियां उन्हें लेखक फेंगता रहता था जब माता पिता यानि लेखक के माता पिता शहर में सेठ हो गए तो उन्हें लेखक को बुला लिया और यहां हमारी मित्रता में एक मोड आ गया तर्निंग पॉइंट आ गया दादी की मित्रता में यद्यपी हम एक ही कमरे में रहते थे, मेरी दादी अब मेरे साथ स्कूल नहीं जाती थी, दादी स्कूल में साथ नहीं जाती थी, तो लेखक मोटर बस में अंग्रेजी स्कूल में जाता था, ना वहां कोई कुट्टे होते थे, दादी हमारे शहर के घर के आंगन में चीडिय को खाना खिलाया करती थी जैसे जिसे समय बीता बहुत सारे वश बीत गए तो लेखक को लेखक की दादी कम मिलने लगी कुछ समय तक वह लगातार जगाती रही और स्कूल के लिए तयार करती रही जब वापिस आता तो पुछती की अध्यापक ने उनको क्या पढ़ाया यान लेखक उनको कुछ अपने जो उन्होंने अंग्रेजी के वर्ड मिनिंग्स पढ़े होते थे और कुछ साइंस की बाते या गुरुत्वा क्रिशन का नियम लौफ ग्रैविटी और ये सब उन्हें आर्किमटीज का सिधान्त प्रिच्वी गोल क्यों हैं ये सब बाते बताती थी और वहें दुखी हो जाती थी ये सब सुन करके वहें मेरे पाठों में मेरी साहता नहीं कर सकती थी वहें अंग्रेजी स्कूल में पढ़ाई जाने वाली बातों पर विल्कुल भी विश्वास नहीं करती थी और लेखको इस बात का दुख है दुख था कि वहां परमात् और धर्मकरंथों के बारे में कोई भी शिख्षा नहीं दी जाती थी यनि कि धर्म की कोई शिख्षा वहाँ नहीं दी जाती थी एक दिन लेखक ने आकट के बताया कि उन्हें म्यूजिक सिखाया जा रहा है और यह सुनकर के वह बहुत प्रेशान हो गई क्योंकि उनके लिए म्यूजिक सीखना बुरी बात था और यह एक बिखारियों का काम माना जाता था उसने कुछ नहीं कहा परन्तु चुप रहे गई यनि चुपी में वहम मना कर रही थी क्योंकि उसे ये सब पसंद नहीं था इसके बाद वहम उसे कभी कभार बोलती थी जब लेखक उनिवस्टी में जाता है तो उसे एक अलग कमरा दे दिया जाता है और इस प्रकार से उनकी दादी के साथ मित्रतक खतम हो जाती है मेरी दादी जी ने एक अंतता को बिना किसी प्रभाव की सिकार कर लिया यानि कि अब वह अकेली रहने लगी थी लेकिन अपना चर्खा वह नहीं छोड़ती थी सुर्योदे से सुर्यास यानि सुभह जब सूरज उपता था तब से सूरज छिपने तक वह चर्खे पर रहती और अपनी क्रार्थना भजन गाती रहती थी केवल दो पहर में वह थोड़ा आराम करने के लिए चिडियों को दाना डालती जब वह बरामदे में बैटकर रोटी के छोटे छोटे टुकडे तोड़ती थी तो सैकड़ो चिडियां उनके चारों तरफ इकटी हो जाती और वो चिडियां चहचाहट से सचमुच के पागल खाने जैसा जिश्य बना देती थी ऐसे लगता था चिडियों को देखकर क्या लगता था कि जैसे कोई पागल खाना हो कुछ चिडियां उनकी टांगों के पास बेड़ जाती कुछ कंधों पर कुछ सीर पर तो वह हास्ती मुस्कुराती रहती थी लेकिन चिडियों को कभी भगाती नहीं थी और यह सबसे अच्छा समय होता था जब लेखक आगे की पढ़ाई के लिए विदेश जाने का निश्चे कर लेता है तो उसे विश्वास हो जाता है कि दादी बेचेन हो जाएंगी क्योंकि उन्हें पांच वरिश के लिए दूर रहना था और उसकी उम्रे में कोई कुछ नहीं बता सकता था परन्तु दादी बता सकते थी लेकिन वह भावना में बहने वाली महिला नहीं थी वह लेखक को स्टेशन पर छोड़ने आती है और कुछ भी नहीं कहती है नहीं कोई भावना ब्यक्त करती है कि उसे दुख हुआ या दुख नहीं हुआ उसके होट प्रार्थना करते हुए हिलते और उसका मन प्रार्थना में खोया हुआ था और उनकी अंगुलियां जो थी वो माला के मोटियों को रट रही थी उन्होंने लेखक का माथा चुमा और जब ले लेखक को महसूस हो गया था पांक साल बात जब लेखक घर पर आता है तो उन्हें स्टेशन पर मिलता है वह एक दिन भी अधिक बुढ़ी दिखाई नहीं थी क्योंकि पांक साल जैसे वो पहले छोड़ करके उनको गया था वैसी ही वो दिखाई दे रही थी उसके पास अभ से खुशी के पल उसके साथ थी जब वह चीडियों को अधिक समय तक बनावती डाट फटकार के साथ खाना खिला रही थी शाम को उसमें एक बदलाव आया और उसने प्राथना नहीं की आस पड़ोस की महिलाओं को इकठा किया एक धोलक लिया और गाना शुरू कर दिया कई घंटों तक वह पुरानी धोलक की धिली खाल पर थपकी देती रही और योधाओं के बापिस घर लोटने वाले गीत गाती रही जब सैनिक युद से लोट करके आते हैं तो घर की महिलाएं गीत गाती थी उसी प्रकार से वह भी गाती रही और उसके अगले दिन ही वह बिमा हो गई उन्हें बुखार हो गया डॉक्टर को दिखाया गया तो उन्होंने कहा कि बुखार उतर जाएगा रेकिन दादी का मानना कुछ और था वह नहीं मानती थी कि उनका बुखार उतर जाएगा इस बात का लेखक ने विरोध किया वह शंती से विस्तर पर लेटकर फिर स प्राथना करती रही और माला जबती रही इससे पहले कि हम संदेह भी कर सकते उनके होट हिलना बंध हो गए यानि कि अब वह है मृत्यू को प्राप्त हो गई थी उनकी उंगलिया निर्जीव हो गई थी उनमें जान नहीं रही थी और बिलकुल उनके चेहरे पर एक पीसफु बिलकुल पीला हो गया था उनका चेहरा येलो पेल हो गया था और वहें मर गई है लेखक को विश्वास हो गया कि वहें मर गई है एक रिवाज होता है जिसमें उन्हें विश्टर से उठार कर फर्ष पर लेठा तिया गया और उसे हमने ग्राउंड पर लेटा थिया और उन पर एक लाल रंग का कफन ढख दिया गया मॉर्निंग कर रहे थी सभी लोग बिलाप कर रहे थी कुछ घंटों तक और कुछ आवश्यक प्रबंद किये गए जिससे उनका फ्यूनरल यानि दार संसकार या जा सकी और इस प्रकास से जब सूरत छुप रहा था उसके कमरे और बरामदे में सुनहरी रोष्णी की चमक फैले हुई थी वी स्टॉप्ट हाफ वे इन दा कोट यार और बरामदे में कमरे में जो थे हम आंगन में ही बीज में रुख गए सारे बरामदे में कमरे में ठीक वहा जहां बहर मृत लेटी हुई थी सक्त लाल कफन में लिप्टी पड़ी थी और सेक्डो चिडियां फर्स पर बिख्री वी बैठी थी कोई भी चिडियां आवाज नहीं कर रही थी हमें पक्षियों के प्रती संवेदना हुई और मेरी माँ सब के लिए रोटियां ले करके आई चोटे चोटे टुकडे करके जैसे दादी क्या करते थी उन चिडियों की तरफ फेक दिया गया लेकिन चिडियों ने रोटी नहीं खाई उन्होंने रोटी पर कोई ध्यान नहीं दिया जब दादी के शव को लेकर के लोग चले गए तो चडिया चुपचाप उड़ गई अगले दिन सफाई बाले ने रोटी के टुकडे जाडू से इकठा करके कुड़ेदान में डाल दिये इस प्रकार एकर की दादी का यह है चित्र उन्होंने लिखान है जिसमें अपनी दादी के बारे में बताया है एक इस प्रकार से वह पक्षी प्रेमी भी थी और उन्होंने अपनी जीवन की जो उनके साथ क्षण बिताये थे उसके बारे में इस प्रचित्र में बताया है अगर आपको इससे समन्दित कोई भी प्रेश्ण है तो कमेंट सेक्षन में कमेंट करके आप पूर सकते हैं